Hello, hi, namaste and welcome back to my YouTube channel Truly Twisted. So guys, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। मैं श्रीति आप सभी के साथ आ गई हूँ एक और वीडियो लेकर और ये वीडियो अभी के लेटेस्ट ट्रेंडिंग टॉपिक के ऊपर है जो कि पाकिस्तान में जिस तरीके से imran khan के ऊपर हमला हुआ है एंड पाकिस्तान के लोग कुछ ज्यादा ही मातम मना रहे हैं तो कोई कुछ ज्यादा ही गुस्से में है। तो चलिए आज की वीडियो को देखते हैं एंड वीडियो को देखने से पहले अगर आप सब मेरे चैनल पर नए हैं तो जरूर से मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए फटाफट से इस वीडियो को देखते हैं। So guys, let's begin with the video.
Red line cross हो गई है, imran khan साहब पर कातिलाना हमला हुआ है, उनकी दोनों टांगों पर गोलियां लगी हैं, तीन से चार गोलियां लगने की इत्तलात हैं।
बिल्कुल ठीक है। अच्छा, हमदर्दी तो imran khan साहब के साथ है एहतिशाम, लेकिन जो गमो गुस्सा है वो हुकूमत के अगेंस्ट है, वफाकी हुकूमत टू बी स्पेसिफिक। अभी इस सिचुएशन में फौरी तौर पर आप क्या समझते हैं, सुप्रीम कोर्ट को आना पड़ेगा, सो मोटो लेना पड़ेगा, क्योंकि लॉन्ग मार्च को बहुत क्लोजली देख रहे हैं, मॉनिटर कर रहे हैं। फैसल वावडा साहब को शामिल तफ्तीश करना पड़ेगा, तहकीकात करनी पड़ेंगी, उन्होंने किस बुनियाद पे इतनी बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस करके ये पहले ही मंजरनामा बता दिया। और आप पॉलिटिकल लीडरशिप में से कैसे समझते हैं कि कौन आगे आएगा और वो सारा संभालेगा इस वक्त जो ब्लेम आ रहा है?
आयशा, जब से हम गुफ्तगू कर रहे हैं मेरे पास ताज़ा तरीन इत्तलात ये है कि imran khan की जो सर्जरी है वो शुरू हो चुकी है।
अच्छा।
और imran khan की दाएं टांग से गोली के टुकड़े निकाले जाएंगे, ये डॉक्टर्स ने कहा है, और दाएं टांग के लिए मुतअद्दिद सर्जरीज की जाएंगी और imran khan के एक्सरे और स्कैन मुकम्मल कर लिए गए।
ओके।
अब imran khan ने आपने थोड़ी देर पहले कहा कि ये कहा है कि सुबह ग्यारह बजे लॉन्ग मार्च दोबारा अपनी मंजिल की तरफ जानिब गामज़न होगा, तो that shows the passion he has in him.
जी। hmm हम्म
और मैं अतहर काज़मी साहब की बात से बिल्कुल इत्तफाक करता हूँ कि मैं उन लोगों में से हूँ ही नहीं जो हुब्बे इमरान या बुग़्ज़ इमरान की बीमारी में मुब्तला हैं। कुछ लोग सिर्फ imran khan को प्रेस करते हैं और कुछ लोग सिर्फ imran khan पर तनकीद करते हैं। मुझे तो जहाँ पे जिस मामले में imran khan दुरुस्त लगता है मैं ठोक के सपोर्ट करता हूँ, जहाँ पे गलत लगता है मैं ठोक के तनकीद करता हूँ।
आप न्यूट्रल हैं?
नहीं, इस अल्फाज को भी छोड़ दें आप, let's not go into the details of that.
अच्छा,
लेकिन आज जो इमरान ख़ान का कैरेक्टर मैंने देखा है, गोलियां खाने के बाद वो बंदा जिस तरह से आया सामने, और वो जो मैंने 10 सेकंड की फुटेज देखी है जिसमें उन्हें कंटेनर से निकाल के गाड़ी में मुंतकिल किया जा रहा है और टांगों में गोलियां लगी हुई हैं और तकलीफ में, और लोग उसको पकड़कर कंधों पे हाथ रखे हुए हैं दूसरे लोगों के, वो निकाल कर लेकर आ रहे हैं और वो तकलीफ में है।
हम्म हम्म
मैंने वो फुटेज भी देखी है जिसमें इमरान ख़ान के चेहरे पे तकलीफ नजर आ रही है, गोलियां लगी हैं, खून निकला है, जाहिर बात है। लेकिन जैसे ही वो कंटेनर से बाहर निकलते हैं और अपने वर्कर्स की तरफ देखते हैं तो वो मुस्कुराते हैं और वो हाथ हिलाते हैं और उसके बाद वो मुक्के का निशान बनाते हैं।
हम्म
That just won my heart. ऐसा होना चाहिए लीडर, ये होता है लीडर। डॉक्टर्स अभी ये कह रहे हैं कि मल्टीपल सर्जरीज होनी है और वो बंदा कह रहा है मैं सुबह साढ़े ग्यारह बजे दोबारा कंटेनर पर हूंगा और ये कंटेनर लॉन्ग मार्च चलेगा और अपनी मंजिल तक पहुंचेगा।
हम्म हम्म
तो क्यों ना लोग बिलीव करें कि ये इमरान ख़ान जब कहता है कि मैं पाकिस्तान को मसाइल में से निकालूंगा, ये निकालेगा? क्यों ना लोग बिलीव करें कि इमरान ख़ान जब कहता है कि मैं नया पाकिस्तान बनाऊंगा तो ये बना लेगा? आप डिटर्मिनेशन तो देखें, आप विल तो देखें। पीडीएम की 12-13 जमातें जितनी भी इस वक्त हैं उनकी लीडरशिप आप उठा के देख लें, किसी में मुझे ऐसी डिटर्मिनेशन दिखा दें।
हम्म
पहली बात। दूसरी बात यह है कि अब ये जो बंदा पकड़ा गया इसके हवाले से जो बयान है वो कहता है जी, मैं पढ़ देता हूँ, मज़हका खेज है, हबीब अकरम साहब भी हैं, अतर साहब भी हैं, आप भी हैं। वो कहता है जी कि इमरान ख़ान लोगों को गुमराह कर रहे थे, अजानें हो रही थीं और डेक लगाए हुए थे, शोर कर रहे थे, मेरे ज़मीर ने गवारा नहीं किया।
जी। हम्म हम्म
यार ये वो आदमी है जो अपनी हर तकरीर से पहले इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्ताईन पढ़ता रहा। ये वो आदमी है जो सिरात मुस्तकीम की बात करता है। ये वो आदमी है
रियासत मदीना की बात करता है जिनके हाथ में हाँ हर वक्त तस्बीह होती है, अगर कंटेनर लेके चले हैं जी।
जो अमर बिल मारूफ की बात करता है। जी, ये वो आदमी है जो इस्लामोफोबिया के हवाले से पूरी दुनिया में उसने बात की है और पूरी उम्मत मुस्लिमा का सर फख्र से बुलंद हुआ।
हम्म
ये माने कि यूनाइटेड नेशंस में इमरान ख़ान ने ये किया है।
हम्म हम्म हम्म।
तो गाइस अब इमरान ख़ान को गोली लगी है तो भाई पूरा पाकिस्तान तो गुस्से में होगा ही। एंड, uh, वो रैली पे निकले थे एंड उसी वक्त ऐसा कुछ हुआ है इंसिडेंट। एंड उसके बाद भी जिस तरीके से इस, uh, वीडियो में एंकर्स बोल रहे थे कि, uh, उनके पैर में गोली लगने के वजह, uh, बाद भी उनका सर्जरी होने वाला है, फिर भी उनका ये कहना है इमरान ख़ान का कि वो अगले दिन रैली में वापस से वो पार्ट, मतलब पार्ट लेंगे ही। तो ये तो भाई मतलब स्टूपिडिटी है टू बी रियली ऑनेस्ट। मतलब आप पहले अपना हेल्थ देखिए फिर ही देखिएगा। आप वहां पे महान बनने की कोशिश बिल्कुल ना करिए कि भाई मुझे लगा है तो क्या हो गया, मैं अपने आवाम के साथ हूं। मतलब आपको घबराना नहीं है। <laughs> अरे यार ठीक है, मैं एक्सेप्ट करती हूँ कि ये बहुत ही बड़ी आई थिंक सिचुएशन हो रखी है वहां पे एंड ये बहुत ही गलत बात है जिस तरीके से एक, uh, एक रिकॉग्नाइज्ड अच्छे पॉलिटिशियन के ऊपर में गोली चलाया गया है, मतलब उनके अकॉर्डिंग अच्छे, हमारे लिए तो एंटरटेनमेंट ही है, तो मतलब गोली चलाया गया है, ये बहुत ही बड़ी बात है। एंड इस जगह पे पता नहीं मिलिट्री फोर्सेस एंड प्रोटेक्शन वाले जो भी उनके जो भी थे बॉडीगार्ड्स एंड ऑल, वो लोग कहाँ थे, क्या कर रहे थे, गॉड नोज। ये तो <laughs> मुझे खूब सारा सर्च करना पड़ेगा इस बारे में। मैंने ज्यादा डिटेल पे इस वीडियो को नहीं बनाया है, छोटा ही रखा है ताकि आप सबको एक प्रॉपर सा छोटा सा इंफॉर्मेशन मिल सके एंड साथ ही मैं अपना रिव्यू आप सबके साथ शेयर कर सकूं। और साथ ही मैंने आज सुबह मतलब अभी वीडियोस मैंने और भी देखा तो मतलब सबका ये कहना है कि भाई ये सारी चीजें इंडिया की साजिशें हैं, मतलब ये सभी चीज इंडिया ने किया है ताकि इमरान खान वापस से पॉलिटिक्स में ना आ सके एंड पता नहीं क्या क्या क्या। तो भाई साहब हर चीज इंडिया ही करे जरूरी नहीं है, पहले खुद के अंदर खुद की कंट्री में झांक कर देख लेना चाहिए। अब किसने किया है क्या किया है ये तो आगे चलकर पता चल ही जाएगा, ऐसा नहीं नहीं पता चलेगा। सो गाइज आई होप आप सबको ये वीडियो पसंद आया होगा एंड इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर आप सबको ये वीडियो पसंद आया तो जरूर से इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूले ताकि आप सबको मेरे वीडियोस की लेटेस्ट एंड अपडेटेड नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। वैसे मेरा इंस्टाग्राम का आईडी आप सबको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और साथ ही इस वीडियो को जितना हो सके शेयर करें एंड कमेंट करें। मिलती हूँ आप सबसे अगले वीडियो में। Till then take care and bye.